दोस्तों, अगर आप paytm se train ticket book करना चाहते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि paytm se train ticket kaise book kare। तो सबसे पहले हम अपने paytm application को हम ओपन कर लेंगे। paytm application open करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आपको इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करते जाना है। नीचे यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा टिकट बुकिंग का। आपको इसके बाद यहाँ पे trainticket का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आपको बुक टिकट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। बुक टिकट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे ऊपर आपको अपना रेलवे स्टेशन यहाँ पे डाल देना। आपको कहाँ से रिजर्वेशन चाहिए, तो जैसा कि मुझे यहाँ पे लखनऊ से चाहिए तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ लखनऊ। जैसे मैं यहाँ पे लखनऊ डालूँगा तो मैं यहाँ पे लखनऊ आल स्टेशन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको कहाँ तक जाना है, तो जैसा कि मुझे यहाँ पे हरदोई तक जाना है तो मैं यहाँ पे डालूँगा हरदोई। इसके बाद जैसे ही आप यहाँ पे स्पेलिंग डालेंगे अपने रेलवे स्टेशन का नाम लिख के आ जाएगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लेनी है, आपको किस डेट का रिजर्वेशन चाहिए। तो जैसा कि मुझे यहाँ पे 20 अगस्त को चाहिए तो मैं यहाँ पे 20 अगस्त पे क्लिक कर दूंगा। इसके बाद मैं इसको सर्च ट्रेन पे क्लिक कर दूंगा। सर्च ट्रेन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कई सारी ट्रेन आप निकल के आ जाएंगी जो लखनऊ से हरदोई के बीच में 20 अगस्त को चल रही होंगी। आपको यहाँ पे कितने बजे आपको ट्रेन पकड़नी, कितने बजे निकलना है, तो आपको यहाँ पे अपना टाइम यहाँ पे चेक कर लेना है। तो जैसा कि मुझे यहाँ पे सुबह की ट्रेन चाहिए तो मैं यहाँ पे कोई सुबह की ट्रेन यहाँ पे देख रहा हूँ। इसके बाद जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रयागराज, यहाँ पे आप देख सकते हैं जीरो बयालीस उनतीस ये ट्रेन नंबर है। सुबह पाँच बज के दस मिनट पे लखनऊ से निकलेगी और छः बज के छत्तीस मिनट में मुझे हरदोई पहुँचाएगी। तो मैं यहाँ पे स्लीपर क्लास पे क्लिक करूँगा। स्लीपर क्लास पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक सौ पैंतालीस रुपये का टिकट है और तीन सौ इक्यानवे सीटें खाली हैं। तो मैं इस पर बुक पे क्लिक कर दूँगा। बुक पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे अपना यहाँ पे ट्रैवल इन्फॉर्मेशन देनी है। यहाँ पे आपका किसका रिजर्वेशन करना है, आपको यहाँ पे नाम डालना है। तो मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ, मुझे किसका रिजर्वेशन चाहिए तो मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ। तो जैसा कि मैं यहाँ पे अपने दोस्त का यहाँ पे टिकट बुक कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे उसका नाम डाल देता हूँ। नाम डालने के बाद आपको यहाँ पे उम्र डालनी है, आप किसका टिकट बुक कर रहे हो तो मैं यहाँ पे उसकी उम्र डाल देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आप बर्थ प्रेफरेंस अगर यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, lower berth, middle berth, upper berth. तो मैं इसको यहाँ पे नो चॉइस पे क्लिक कर देता हूँ, मुझे नहीं चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना। डन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगर और भी अगर आप यहाँ पे ऐड करना चाहें, एडेड, एडेड एडल्ट पे आप क्लिक करके और भी यहाँ पे आप यहाँ पे ट्रैवल यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ट्रैवल इन्फॉर्मेशन। इसके बाद यहाँ पे अगर आपके साथ कोई चाइल्ड भी है तो यहाँ पे आप एडेड चाइल्ड पे क्लिक करके आप यहाँ पे चाइल्ड भी ऐड कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा ओनली कन्फर्म, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपकी कन्फर्म ही बुकिंग होगी।
इस पर हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद दूसरे नंबर पे book only if at least lower berth, यहाँ पे अगर आप लेना चाहें तो आप इस पर टिक कर सकते हैं, आपकी सिर्फ लोअर बर्थ ही यहाँ पे बुक होगी। इसके बाद अगर आप टू लोअर बर्थ लेना चाहें तो आप इस पर टिक कर दीजिए, यहाँ पे टू लोअर बर्थ ही यहाँ पे बुक होगी। इसके बाद अगर आप यहाँ पे book only if berth are allowed in same coach में अगर लेना चाहें टिकट सारे, तो यहाँ पे सेम कोच ही पे बुक होगी। तो मैं यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे बुक ओनली कन्फर्म पे कर देता हूँ, यहाँ पे ओनली कन्फर्म। इसके बाद आपको यहाँ पे कंसाइडर फॉर ऑटो अपग्रेडेशन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको इस पर टिक कर देना है। बाई चांस यहाँ पे थर्ड एसी में सीट खाली होगी तो आपको स्लीपर से थर्ड एसी में यहाँ पे ऑटो अपग्रेड कर देगा, आपको एक्स्ट्रा पैसे भी नहीं देने पड़ेंगे। प्रेफरेड यहाँ पे कोच आईडी अगर आप डालना चाहें तो यहाँ पे डेल डाल सकते हैं। अगर आप किसी के साथ सफ़र करना चाहते हैं उसी ट्रेन में उसी बोगी में, तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं यहाँ पे बी वन या एस सेवन, तो आपको यहाँ पे उसी यहाँ पे कोच में दे देगा। तो मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। इसके बाद आप यहाँ पे जीएसटी टैक्स बेनिफिट्स, यहाँ पे ये ऑप्शनल है, ये आपको नहीं भरना है। इसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, तो मैं यहाँ पे अपने दोस्त का यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, जिस पे यहाँ पे टिकट का मैसेज आएगा, आपको वही मोबाइल नंबर डालना। तो मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, तो मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। इसके बाद ये ईमेल आईडी, यहाँ पे ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पे डेस्टिनेशन एड्रेस डालना है। यहाँ पे तो डेस्टिनेशन एड्रेस डालने से पहले सबसे पहले आपको पिन कोड डालना है। तो जैसे आप पिन कोड डालेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे सिटी टाउन और स्टेट यहाँ पे पोस्ट ऑफिस ले लेगा। इसके बाद सबसे ऊपर आपको एड्रेस लाइन, आपको यहाँ पे पूरा एड्रेस डाल देना है। तो मैं यहाँ पे पूरा एड्रेस डाल देता हूँ। इसके बाद नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करते जाना है। नीचे आपको यहाँ पे IRCTC accident insurance cover अगर आप लेना चाहें तो आपको उनचास पैसे पर पर्सन आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। अगर आप इसको लेना चाहें तो ले सकते हैं, नहीं तो इसको नहीं लेना चाहे तो नहीं ले सकते। इसके बाद आपको यहाँ पे I agree to cancellation and refund policy पे आपको टिक कर देना है। इसके बाद आपको नीचे प्रोसीड टू बुक पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड टू बुक पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे लेके जाएगा। यहाँ पे आपको फिर से अपनी ट्रेन नंबर और टाइमिंग आपको चेक कर लेनी है, अपना यहाँ पे ट्रेवल इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे अपना नाम भी चेक कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे व्यू फ्री बैकअप आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप अपना यहाँ पे टिकट फेयर चेक कर सकते हैं, IRCTC कन्वीनियंस फीस और यहाँ पे एजेंट सर्विस चार्ज चौदह रुपये और पेमेंट गेटवे चार्ज तीन रुपये। इसके बाद हम इसको यहाँ से हटा देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड टू पे पे नीचे क्लिक कर देना है। प्रोसीड टू पे पे क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं, भीम यूपीआई से भी और नेट बैंकिंग से भी पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपके पास Paytm पोस्ट पेड है तो यहाँ पे Paytm पोस्ट पेड से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पे Paytm पोस्ट पेड पे यहाँ पे क्लिक कर दूंगा और मैं Paytm पोस्ट पेड से ही पेमेंट करूँगा। इसके बाद मैं इसको नीचे पे पे क्लिक कर दूंगा। पे पे करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे लेके जाएगा। यहाँ पे आपको यहाँ पे IRCTC का पासवर्ड यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे IRCTC का अपना यहाँ पे पासवर्ड डाल देता हूँ। यहाँ पे IRCTC पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है। ये जो बड़ा सा आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको यही कैप्चा डालना है। तो मैं यहाँ पे कैप्चा डाल देता हूँ।
कैप्चा डालने के बाद अगर आपको पासवर्ड नहीं याद है तो आप यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके अपना पासवर्ड रिकवर कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपका यहाँ पे टिकट बुकिंग हो जाएगी। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरी बुकिंग यहाँ पे सक्सेसफुल हो गई है। आप यहाँ से डाउनलोड टिकट के ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिए। डाउनलोड टिकट के ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे, आपका यहाँ पे टिकट डाउनलोड हो जाएगा। आप यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा टिकट डाउनलोड हो चुका है, तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा। आपको यहाँ पे मैं अपना टिकट दिखा दूंगा कि मैंने यहाँ पे टिकट बुकिंग मेरी यहाँ पे सक्सेसफुल हो गई। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा टिकट यहाँ पे बुक हो चुका है लखनऊ टू हरदोई, आप यहाँ पे देख सकते हैं और यहाँ पे टाइमिंग भी आप चेक कर सकते हैं। ऐसे दोस्तों आप भी अपना टिकट बुक कर सकते हैं और आपके पास यहाँ पे जो मोबाइल नंबर आपने डाला होगा उसका मैसेज भी आपके पास यहाँ पे टिकट का आ जाएगा और ईमेल आईडी पे भी अब मेल आ जाएगा टिकट बुकिंग का। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब।